नमस्कार दोस्तों, एक नई लर्निंग के साथ हाजिर हूँ और आज के स्टॉक लर्निंग में एक ऐसी कंपनी की चर्चा करूंगा जो मार्केट में बड़ा धूम मचाती रही है, नाम अच्छी खासी कमाती है कंपनी। और एक छोटी सी इम्पैक्ट की बात करूंगा। अब इस सेक्टर में जो कंपनी ये काम काज करती है जिसका नाम है मोतीलाल ओसवाल, चाहे म्यूचुअल फंड की मामला हो, एसेट्स मैनेजमेंट का मामला हो, या फिर इसको इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ ट्रेडिंग की बात, सिस्टम की बात किया, इसमें अब एक बड़े प्लेयर आ चुके हैं जिसका नाम है जियो। कई सारी चीज़ देखने को सुनती है कि जियो बड़ी क्या करेगी, सबको मार्केट में दबा देगी। ऐसा दोस्तों एक बात बताऊं, सिंपल सी समझाऊं शब्दों में, तो मुझे ऐसा लगता है कि जब जियो आई थी ना उस टाइम पे तीन ही दो ऑपरेटर थे मार्केट में, जब उन्होंने एयरटेल, वोडाफोन और आइडिया को कुछ ऐसा, बीएसएनएल तो पहले से बड़ी पड़ी थी, उसमें कुछ बड़ी जान थी नहीं, दो ऑपरेटर को थोड़ा सा पिटाई किया, लेकिन तब भी मार्केट में अपने आप को काफ़ी बाकी ऑपरेटर ने सस्टेन किया। अब यहाँ पे सुनने की आती है कि काफ़ी सारे जो जियो फाइनेंशियल आने से बाकी सारी कंपनियां डूब चली जाएगी, बंद हो जाएगी। चलिए इसी कड़ी की तरफ समझते हैं। जो कंपनी पिछले कुछ सालों की डेटा की बात करूं तो कह सकते हैं कि पिछले कुछ सालों में, पिछले पाँच सालों में करीब करीब आ, कितने एक साल में करीब पाँच करीब पाँच सालों में करीब पाँच सौ परसेंट के नियरली इंक्रीज करती हुई स्टॉक की प्राइस है, मल्टी बैगर साबित हुआ है। उसके प्रति कुछ समझने के प्रयास करते हैं। भले ही स्टॉक किसी दिन दो परसेंट चार परसेंट गिरावट हो या चढ़ती हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कंपनी का कारोबार क्या कहती है वो फर्क पड़ता है। जो बुक वैल्यू एक सौ सैंतालीस का, इंट्रिंसिक वैल्यू छः सौ पैंतीस का, स्टॉक की प्राइस फिलहाल हज़ार के आसपास की ट्रेड है, जो कि हायर टू हायर को फिलहाल क्या करके निकली है, हायर टू हायर को टच करके प्रॉफिट बुकिंग चल रही है। इस कंपनी में यदि इंडस्ट्रियल पी के साथ आंकलन करें तो शक्ति कहती है जो नियर अबाउट the same है। आखिर इसके साथ किसको कंपेयर किया गया वो जानना जरूरी है। जो कंपनी की सेगमेंट वाइज की तरफ देखें तो कंपनी क्या क्या करती है, कहते हैं मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विस एक कंपनी है इनकी, कहते हैं जो ब्रोकरिंग का कामकाज भी करती है कंपनी, ब्रोकिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का काम है, एसेट्स मैनेजमेंट का काम है इनके पास, प्राइवेट वेल्थ क्रिएशन का काम है, होम लोन भी देती है। ये खुद नहीं देती है, उनके पूरे पूरे ग्रुप की बात कर रहा हूँ। इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ का कामकाज है, प्राइवेट इक्विटीज़ का लेकर देखा गया, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग को लेकर देखा गया, और रिसर्च रिपोर्ट भी निकालते रहते हैं टाइम टू टाइम, जो किस स्टॉक में कहाँ खरीदारी करना चाहिए, कहाँ पे बिकवाली करना चाहिए, किसको होल्ड करना चाहिए, ये सब चीज़ें चलती रहती है। क्योंकि बड़े एक है मैनेजमेंट सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनी के तौर पे, चाहे इकोनॉमिक्स की बात करें, सेक्टर वाइज देखा है, एक्सपोर्ट ओपिनियन की बात करें, ये सब चलती रहती है।
तो हम इसको समझने के प्रयास कर रहे हैं कंपनी में जब पीएस किसको किसको रखा गया। पीएस में देखा जाए तो मोतीलाल ओसवाल को Angel One, ICICI Securities, Nomura, New Nuvama's Wealth, IIFL Securities, Prudent Share India जैसे कंपनी को शामिल किया गया है इस कंपनी में, जिसका पी का कहता है करीब बीस का आसपास एवरेज और इसका नियर अबाउट the same रहा है। जबकि जियो फाइनेंशियल यदि कंपेयर करके देखें यहाँ पे तो शायद कई गुना ज़्यादा जियो में भीड़ लगा हुआ है, क्योंकि मार्केट हो सकता है उनके पास ही जाए, लेकिन बाकी कंपनी ऐसा तो है नहीं जो बंद हो जाएगी। चलिए इसको देखा जाए तो प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी खासी है। आ, इसके अलावा देखा जाए तो डेट टू इक्विटी के बारे में थोड़ा सा ज़्यादा कहता है, करंट रेशियो का माप भी नियर अबाउट सेम कहता है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो सैंतालीस सौ परसेंट की अर्निंग करती है पर शेयर के फ्रॉम the face value से। आर ओ सी और आर ओ भी करीब बत्तीस परसेंट से लेकर के तीस परसेंट का रिस्पेक्टिवली दिखाती है। डिविडेंड का ट्रैक रिकॉर्ड भी कंपनी का रहा है। जो कंपनी कहती है उन्नीस सौ सतासी में बनी थी well diversified financial service firm के नाम पे। The company has the net worth the करीब अच्छी खासी नेटवर्थ है, अलग अलग सिटी में इनका ऑफिस हैं, अलग अलग चीज़ें पे कामकाज करती है, ये देखने को मिलता है। मार्केट कैप करीब छप्पन हज़ार करोड़ के आसपास की बनती है। चलिए इसको क्या करेंगे, इसके लिए दोस्तों जो ये डेटा है ना, इसके पीछे केवल एक ही चीज़ को समझना जरूरी है कि आज की रिस्क टू रिकंसिलेशन क्या है। हमेशा कहती है मार्केट एक रिस्क, इसके रिस्क के पीछे रिकंसिलेशन समझना जरूरी है कि इनका आखिर प्रॉफिट कैसे बनाती है, कैसे लॉस बुक कर देती है, कैसे इनकी ट्रेंडिंग वे कहती है, और मार्केट का रिएक्शन क्या है। मार्केट रिएक्शन ये है जो नंबर ऑफ शेयर लिमिटेड है उसमें डिमांड सप्लाई को इंक्रीज और डिक्रीज करके डीप डिस्काउंट पे बेच दो या फिर इसको स्टॉक की प्राइस को इंक्रीज करा दो, ऐसा सिचुएशन बनती रहती है। चलिए थोड़ा सा पार्ट को समझने के प्रयास करते हैं क्या कहना चाहती है। और यहाँ पे एक देखिए, ये एक बड़ी ऐसी फॉर्म है जो दूसरे के लिए क्या करती है, तो दूसरे के लिए रिकमेंडेशन देती है, कहती है बाय एंजल वन टारगेट इकतालीस सौ के लिए, और मोतीलाल ओसवाल कहते हैं कि एंजल वन को खरीदो क्योंकि वहाँ पे एक बड़ी रैली आने वाली है। और ये कहते हैं कि breakout stock how to trade, और ये यहाँ कहती है कि ब्रेकआउट स्टॉक की लिस्ट में आती है, जहाँ पे कुछ कंपनी की लिस्ट में इनका भी नाम शामिल आता है। अब इसके कुछ पड़ाव पहलू पर ध्यान दें तो शायद ये कह सकते हैं कि इनको क्या कहती है, कहती है जो ये इन्होंने एक और दिया था recommendation this the free stock, और ऐसे चलती रहती है मार्केट में, एक दूसरे के लिए लोग रिकमेंडेशन देते रहते हैं, कोई कभी इसी के लिए देता है, कभी कोई इसी के लिए देता है, सबको दूसरे के मैनेजमेंट में कुछ ना कुछ अच्छाई नज़र आता है और उसके लिए रिकमेंडेशन देती रहती है। यहाँ पे देखा गया कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो वाई वाई डेटा है वहाँ से लेकर ऊंचाई यहाँ पे पहुँचती नजर आती है, यहाँ पे चौवन परसेंट तक ऊंचाइयों को टच करती नजर आती है। ईयरली डेटा की बात किया जाए तो कह सकते हैं कि यहाँ से लेकर के यहाँ से यहाँ से लेकर यहाँ तक करीब करीब लगातार ऊंचाइयों पे टच करती हुई नजर आती है regarding to the sales part. और यदि हम नंबर की बात किया तो नंबर में करीब आठ सौ संतानवे करोड़ की जगह पे करीब चौबीस सौ करोड़ के आसपास का आंकड़ा दिलाती है। और प्रॉफिट भी कंपनी को लेकर कहती है कि यहाँ पे प्रॉफिट आठ सौ चौरासी करोड़ के आसपास प्रॉफिट भी बनाती है, जहाँ ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन करीब साठ परसेंट के आसपास नियरली बनाती है कब क्वार्टरली बेसिस।
ईयरली डेटा की बात किया जाए तो चार सौ छिहत्तर वाला करोड़ का जो करीब करीब आठ आठ हज़ार करोड़ के आसपास नियरली टच करती हुई नजर आती है। और profitable in the top of the year पे फिलहाल देखने को मिलता है, जो कि सबसे ज़्यादा trending view in the top पे है। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी करीब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी नियरली अबाउट इंक्रीज ही करती नजर आती है, अट्ठावन उनसठ परसेंट तक बढ़ जाती है लास्ट बारह महीने के डेटा में। कुछ और चीज़ को देखें तो शायद ये कह सकते हैं इनके पास रिस्क जो है वो थोड़ा सा 99 डेज के लिए रिस्क की बात करती है। क्या उनके लिए डेटर्स का कुछ पार्ट है, लोन का लिए कर्ज को लेकर, तो कर्ज इनके पास अच्छा खासा है, करीब तेरह हज़ार करोड़ की कर्ज की बात करती नज़र आ रही है। इसके अलावा देखा जाए तो मार्केट में उनके उधार ही पड़े हुए जो कि उन्नीस सौ करोड़ के आसपास का आंकड़ा दिलाती है इस सेक्टर में। तो ये देखने वाली बात है कि उन्नीस सौ करोड़ के आसपास जो आंकड़ा दिलाती है, क्या वो प्रॉफिट से कम है ज़्यादा है? तो देखने को मिला कि उन्नीस सौ करोड़ का जो आंकड़ा है वो प्रॉफिट से कम है, अर्थात उनके पास अल्टीमेटली जो जो करीब करीब आठ सौ करोड़ के आसपास की उनके हाथ में फंड आ चुके हैं उन्नीस सौ करोड़, तभी मार्केट में रिस्क पे लगा हुआ है। इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि तीन महीने कितना, दो महीने के लिए रिस्क फैक्टर की बात करती है ना, तीन महीने के लिए रिस्क फैक्टर की बात करती नजर आई है। इस कंपनी में निवेशक की तरफ देखें तो निवेशक काफ़ी ज़्यादा बुल हैं। क्यों पता है? क्योंकि मार्केट में इनकी स्ट्रेटजी जो है ना वो लगातार क्या कर रही है, लगातार साल दर साल बढ़ती नज़र आती है। और इसके वजह से जो निवेशक की बात किया जाए तो निवेशक में एफ I और डी I बिल्कुल सेम भूमिका के साथ हैं, छः छः परसेंट की होल्डिंग के साथ बने हुए हैं। प्रमोटर की होल्डिंग करीब सत्तर परसेंट के आसपास की बनती है और अठारह परसेंट की होल्डिंग आम पब्लिक के लिए, जिसमें कि एक नवीन अग्रवाल, एक रजत राज ग्यारह या नाम से कुछ लोग हैं जहाँ पे इनके। और देखिए यहाँ पे सब सवाल आते हैं कि जहाँ पे इंटरेस्ट की बात क्या है, इंटरेस्ट क्या हुआ, सीधे डबल से ज़्यादा लोग आ गए। यहाँ पे सड़सठ हज़ार के आसपास की भीड़ थी मार्च तक में, जून में आकर के एक पैंतीस हो गई। और सितंबर की जब डेटा आएगी तो लगेगा कि अच्छा मार्केट तो और भी बुल हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लंबी ट्रेड भी देखने को मिला है। पिछले कुछ दिनों से जो ट्रेडिंग नहीं था वहाँ पे एक लंबी सी यार बल्क डील देखने को मिला है। ऐसा बल्क डील की बात नहीं कर रही है, लेकिन बड़ी वॉल्यूम आई थी मार्केट में इसको खरीदने बेचने को लेकर। कुछ और पहलू पे देखिए ध्यान देखें तो उनके पीयर्स में हमने देखा कि अभी पीयर्स में सबसे टॉप पे इनका नाम आता है, खास करके स्टॉक और कमोडिटीज ब्रोकिंग के फील्ड के अंदर। इसके अलावा एनालिसिस पार्ट कहती है इनको लेकर के जो लगातार इसमें सब कुछ अच्छाइयों की बात करती है कि अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी देती है, अच्छे सारे रिटर्न देती है, लास्ट पाँच साल में अच्छा खासा गुड गुड प्रॉफिट देती नजर आती है। तो रिस्क टू रिवार्ड क्या कहती है, कंपनी कुछ देती भी लेती है कि नहीं लेती है? तो कंपनी की तरफ देखा जाए तो कंपनी फिलहाल ये कह सकते हैं कंपनी बोनस दिया था, एक के बदले तीन बोनस दिया, सोचने वाली बात है। देखिए एक के बदले तीन बोनस देती है कंपनी, तब भी मार्केट में इतनी ऊंचाइयों पे चलते जाओगे। कंपनी ने डिविडेंड भी पार्ट दिया था चौदह रुपये के आसपास का, मतलब लगातार इनमें कुछ नई ऊंचाइयों को टच करने में कोई कसर नहीं छोड़ती है और पोटेंशियल लगातार बढ़ी है। देखिए यदि बोनस भी दिया तो मार्केट में कभी सेटअप बनी है क्या? सेटअप लगातार कहाँ पे जा रही है? Higher to higher, higher to higher, higher to higher को टच करने के कगार।
यदि हम बॉटम टू बॉटम को जरा नज़र डालें तो शायद कह सकते हैं बॉटम को टच करिया, नहीं किया, नहीं किया, नहीं किया, नहीं किया। यहाँ पे आकर थोड़ा सा सेंटिमेंटल बनाया था लेकिन बॉटम को टच नहीं किया। और मार्केट के लिए गोल्डन रूल हमेशा क्या कहती है उस पर ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि क्षण भर की जो प्रॉफिट मार्केट मार्केट चलती रहती है उसमें उसका मार्केट का रूल है चलना बोलना चलना रह, चलना रहता है। क्षण भर की की बात को छोड़ करके केवल गोल्डन रूल पे ये समझना जरूरी है कि हम जब भी मौका दे, क्योंकि बहाव ही भगवान है, जब भी मौका दे तो प्रॉफिट लेना चाहिए। मैं ये नहीं कह सकता कि हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट लेना, प्रॉफिट करना चाहिए, क्योंकि प्रॉफिट करने के बाद ही घर को प्रॉफिट को घर लेना चाहिए। मैं इसकी बात करूँ, प्रॉफिट को घर लेना चाहिए। और यदि रिस्क बहुत ज़्यादा है तो रिस्क को लेकर के एसएल का यूज हमेशा करना चाहिए। और रिस्क ये नहीं कह सकता कि आपने कहाँ पे लिया, किस प्राइस पे लिया, लेकिन जिस भी प्राइस पे लिया उसके लिए अप्लाई होता है। डिसिप्लिनरिटी, डिसिप्लिन के अकॉर्डिंग आपने फाइनेंशियल डिसिप्लिन को मेंटेन किया तो शायद नुकसान हमेशा कम होता है और प्रॉफिट हमेशा मैक्सिमाइज करने की प्रयास रहती है और होता भी है, ऐसा डेटा की बात पे कर रहा हूँ। इसी स्टॉक को लेकर के हमारे साइड से कोई ट्रेडिंग और एडवाइजरी की बात बिल्कुल शामिल नहीं है। ONLY और लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको स्टडी करते हैं और आपके सामने रखने का प्रयास करते हैं। जो स्टडी करता हूँ वो लाइव होती है और लाइव ही हमारा आपके सामने अपडेट अपलोड हो जाती है। हमारे हिसाब से कोई एडिटिंग का पार्ट नहीं होता। जहाँ पे पीएस में देखा है तो आप आई एस ई सी है जो कि शेयर इंडियाज कंपनी है, दौलत जैसे इस कंपनी है शामिल है इसका लिस्ट में, और हमने इसको समझने का प्रयास किया। यदि हम सेगमेंट वाइज भी कुछ पहलू पे ध्यान दें तो शायद कह सकते हैं कि इसके सेगमेंट वाइज क्या कहती है। सेगमेंट वाइज को लेकर देखा जाए तो कंपनी के सेगमेंट वाइज में कुछ डेटा सामने रखती है अभी, तो एक बार ध्यान देने के प्रयास करते हैं यदि सेगमेंट वाइज कुछ डेटा होगा तो। शायद यहाँ पे खोलने में थोड़ा टाइम लग रहा है। और सेगमेंट वाइज डेटा कुछ देती है, कहती है सेगमेंट वाइज डेटा बिल्कुल शायद एक बार चेक करते हैं कुछ सेगमेंट वाइज ब्रोकिंग से और या कुछ सेगमेंट वाइज डेटा की बात करती है कंपनी और कहती है कि इनके पास जो सेगमेंट वाइज रेवेन्यू है उसमें क्या कहती है, कहती है जो उनमें कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं, तो सेगमेंट वाइज डेटा कुछ ऐसा शामिल किया नहीं कंपनी ने। मिलते हैं कुछ नई स्टडी के साथ, तब तक के लिए enjoy and thank you so much for joining here दोस्तों।